आइन्ट वी एस नजरोहित शर्मा ने बताई शर्मनाक हार की वज़े इन ही ठहराया जिम्मेदार भारत को न्यूजीलेंड के हाथों चाओ थे वनडे में आठ विकेट से करारी शिकस्त का सामना करना पढ़ा भारत की पारी को 92 रनों पर समेटने के बाद न्यूजीलेंड ने 14.4 ओरों में दो विकेट खोकर लक्षे हासिल किया भारत की यह गेंद शेश रहते वनडे क्रिकेट में सबसे बड़ी हार है कप्तान रोहित शर्मा ने कहा कि इस हार के लिए खिलाडी खुद जिम्मेदार है विराट को आराम दिया जाने के कारण रोहित शर्मा ने इस मैच में टीम की कमान संभाली यह उनका दो सवाँ वनडे मैच भी था हार के बाद रोहित ने कहा यह बल्लेबाजी में टीम का लंबे अंतराल बाद खराब प्रदर्शन है हमें ऐसे प्रदर्शन की उमीद नहीं थी और इसके लिए न्यूजीलन के गेंद बाजों को श्रेयर दिया जाना चाहिए जब गेंस विंग हो रही हो तो बल्लेबाजों को दबाव सेहन करना होता है इस हार के लिए हम खुद ही दोशी है बल्लेबाजों को जिम्मेदारी प्रदर्शन करना चाहिए था यदि हम थोड़ी देर प्रीच पर टिकते तो परिस्थितियां आसान हो जाती रोहित ने कहा हमने कुछ खराब शॉट्स भी खेले जब गेंस विंग होती है तो बल्लेबाजों के लिए चुनवती बढ़ जाती है टीम कई सी रीच से लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रही थी इसके चलते सभी को पता है कि इस मैच में क्या गलत हुआ जब हम अपने देश के लिए खेल रहे होते है तो हमें अपना सरोश्वेष्ट प्रदर्शन करना होता है इस मैच में न्यूजीलेंड ने टॉस जीत कर पहले गेंदवाजी का फैसला किया और उनके तेज गेंदवाज ट्रेंग बोर्ड इकी से पाच और कोलिंग ग्रेंड होम 26 से तीन की बेहतरीन गेंदवाजी ने भारतिये पारी को 92 रन पर समेट दिया भारतिये टीम का वन अडडे क्रिकेट में ये साथवा सबसे कम स्कोर रहा भारत की ओर से कप्तान रोहित शर्मा, साथ, शिकरदवन, तेरा, अपना पहला मैच खेल रहे शुबमन गिल ने 9 रन बनाए जबकि अंबाती राय अडडू और दिनेश कार्तिक हाता तक नहीं खोल सके केदार जादव और भूवनेश्वर कुमार ने एक-एक रन बनाय जबकि खलील एहमद पाच रन बना सके जबकि चाहल ने 18 और कुलदीप ने 15 रन बनाए इन दोनोंने 25 रन की साज़दारी कर भारत के स्कोर को 92 रन तक पहुँचाया न्यूजीलेंड की ओर से बोल्ट और ग्रेंड होम के अलावा कीवी टीम की ओर से जेम्स नीशम और एस्टल ने एक-एक सफलता पाई न्यूजीलेंड की टीम 93 रन के लक्षे का पीछा करने उतरी तो उनकी शुरुआत बेहत खराब रही कीवी टीम को 13 रन के स्कोर पर मार्टिन गुप्टिल 14 का विकेट घंवा दिया गुप्टिल को भुवनेश्वर कुमार हार्दिक पांडिया के हाथों कैच आउट करवाया इसके बाद भुवी ने एक बार फिर भारत को सफलता दिलाई जब उन्होंने कीवी कप्तान केन विलियमसन 11 रन बना कर विकेट की पर दिनेश कारते के हाथों कैच आउट करवाया इसके बाद हेंडरी निकोल्स और रॉस टेलर ने न्यूजीलेंड को बेहतरीन साज़दारी कर जीत दिला दी निकोल्स तिस और रॉस टेलर सें तीसरान मना कर नाबाद रहे